एक चीज़ और सुनी हमने कि आप वाइट रंग की एम्बेसडर गाड़ी से चलते हैं, 85 मॉडल अपने दादाजी की।
अरे आप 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 पंजाब से हैं या कहाँ से आपने इतनी जानकारियाँ इकट्ठे कर ली हैं? और वो बिल्कुल, वो क्यों, कारण क्या है?
<laughs> तो मैं मैंने एक मेरा छोटा सा इसमें ये था कि हमें सुनने में आता है कि वो आपके लिए लकी, आप नामांकन करने जाते हैं तो वो बोलते हैं कि आपके लिए लकी है।
नहीं, लकी से ज़्यादा क्या है भाई, वो मेरे दादाजी जो उसमें सफ़र करते थे, जो पंजाब में जितने भी लोग उस टाइम किलिंग होती थी, मार दिए जाते थे, चाहे वो पुलिस के हों चाहे आम पब्लिक के लोग हों, उनके परिवार के मल्हम लगाने, उनको परिवारों को कहीं ना कहीं दिलासा देने के लिए, उन्हें आ, उनको विश्वास देने के लिए भी हम हैं आपके साथ, वो इस कार में ही ज़्यादा सीएम बनने से पहले उन्होंने ट्रैवल किया, सफ़र किया।
हम्म।
तो हर तकरीबन हर गांव में ऐसा उस टाइम वातावरण था, रोज़ किलिंग कहीं ना कहीं हो जाती थी, परिवार के परिवार मार दिए जाते थे। तो ये एक वो निशानी है उनकी जिसके ऊपर वो हर पंजाब के हिस्से में जाके मलहम लगाते रहे। तो हम इस चीज़ को याद रखते हैं भी ये एक तो आपको आपके अंदर विश्वास पैदा करती है भी किसी भी कठिन स्थिति में आप खड़े हो सकते हैं। उस टाइम तो वो आम एक एक कार्यकर्ता थे, आम आम एक लीडर थे।
हम्म।
तो एक दूसरी भी हमें इससे एक ऊर्जा अंदर ताकत मिलती है। जब हम इस कार में बैठते हैं, इसमें खुद अंदर देश के प्रति जो उनके अंदर भावना थी भी चाहे मेरे इस जाते हुए बम ब्लास्ट हो जाए, चाहे गोली चले, चाहे कुछ हो, लेकिन मैंने लोगों के अपने सिर पे हाथ रखना है जाके, अपने भाइयों को जफ्फी डाल के प्यार देना है। तो ये चीज़ें एक आपसी भाईचारे का प्रेम, दूसरा डरना नहीं है, और किसी भी हद तक अपने देश के देश के लोगों के लिए आपने जाना है, वो प्रतीक है ये गाड़ी। इससे याद रहता है भी आपने अपने देश के प्रति अपना फर्ज की कोई भी स्थिति, कितनी भी कठिनाइयाँ हों, और दूसरी बात आपने ईमानदारी रखनी है।
हम्म।
उन्होंने ये एक सिंपल कार इसमें ही रहे, कोई तामझाम नहीं, कोई महल कोठियाँ गाड़ी नहीं। तो ये एक चीज़ याद रहती है अभी वो इसमें मेहनत करके एक मुख्यमंत्री सूबे के बने। और आप अगर एक निशानी होती है अभी, अगर आप भी भाई अच्छी तरह काम करना चाहते हैं, ईमानदारी से काम करना चाहते हैं, कहीं पहुंचना चाहते हैं, तो ये मंजिल आपको हासिल हो सकती है। ये प्रेरणा वहाँ से मिलती है।
हम्म, आपको मतलब एक जिम्मेदारी दिखाई देती है उसके अंदर, उस गाड़ी से आपको एक जिम्मेदारी का।
और पीछे भी कितनी बड़ी ये लेगेसी है आपके पीछे, ये भी इसको ध्यान में रखते हुए, इसको बचाते हुए कहीं इसको आंच नहीं आनी चाहिए, वो उस चीज़ का सिंबल है।